बिमारियां और गंभीर तवचा रोगों को केले के चिलके की मदद से पूरी तरह ठीक किया जा सकता है। जिल लोगों को सालों से पेट संबन्धी कोई ना कोई परिशानी चलती आ रही है, वो मातर एक हफ़ते में ही केले के सही उप्योग से पूरी तरह ठीक की जा सकती है। और इतना ही नहीं, अगर केले खाने का सही तरीका पता हो, तो दिल की बिमारिया, किडिनी रोग और यहां तक की डाइपटी जैसी जानलेवा बिमारियों में इसके इस्तमाल से कमाल के फर्क नजर आने लगते हैं। क्या-क्या लाप्राप्त किये जा सकते हैं। आज के इस वीडियो में हम इन सभी बातों पर चर्चा करेंगे। हाला कि केले के छिलकों का स्वात थोड़ा कड़वा होता है, लेकिन भारत के कई शहरों में केले को छिलके सहित खाया जाता है। और कई लोग इसे उबाल कर, फ्राय करके या सेक कर भी खाते हैं। केले के छिलकों में विटामिन B6 और B12 सबसे जादा मातरा में होता है। ये वही जरूरी विटामिन्स है जिनकी कमी के कारण हमारी बॉड़ी में थकावट और वीकनेस बनी रहती है। और खासकर बॉड़ापे में विटामिन B12 की कमी के चलते, कई हेल्थ रिलेटर प्रॉबलम शुरू होने लगती है। इसके लावा केले के छिलकों में मेगरिश्यम और पोटेश्यम भी प्रचूर मातरा में पाया जाता है। हफते में कम से कम एक बार केले की छिलकों का सेबन उबाल कर या केले के साथ ही घी में फ्राय करके जरूर करना चाहिए। हमारे पूरे शरीर का भार हमारे पेरो पर होता है। इसलिए कई बार पेरों की एडिया, सक्त और तवचा में कॉन्स होने लगते हैं। जादा समय जूते या सैंडल्स पहनने की वज़े से पेरों की उंगलियों और तल्वों की तवचा कड़क होने लगती है। और उनमें गठान बनना शुरू हो जाती है, जिनमें धीरे-धीरे दर्द भी होने लगता है। इस समस्त से छुटकारा पाने के लिए एक केले के छिलके को सक्त हो चुकी जगह पर टेप से चिपका ले और फिर उपर से सौक्स याने की मोजे पहन कर राद भर के लिए छोड़ दे। केले के छिलकों में पाया जाने वाला सैलेसिलिक एसिड अगले सुबह पैरों की सक्त हो चुकी तवचा को पहले से कई गुना जादा नर्म बना देता है। और इस प्रक्रिया को रोजाना दोहराने से तवचा पर आईकॉन्स भी धीरे-धीरे खट मोहने लगते हैं। कील मुहासे और पिंपल्स अगर आपके चहरे पर बार-बार पिंपल्स या कील मुहासे होते रहते हैं, तो ऐसे में केले की छिलके के इस्तमाल से इन्हें पूरी तरह ठीक किया जा सकता है। हफ़ते में तीन बार केले के चिलके को अपने चेहरे की तवचा पर हलके हाथों से रगड़ें। केले के चिलकों में मौझूद लूटी नामक एंटी ऑक्सिडेंट और इसकी एंटी इंफ्लमेटरी प्रॉपर्टीज चेहरे के कील मुहासों को कम करती है और चेहरे पर नए पिंपल्स होने से भी रोखती है। जूरियों से छुटकारा केले के चिलकों के अंद्रूणी हिस्से में एंटी एजिंग प्रॉपर्टीज पाए जाती है। आखों और होटों के आसपास मौझूत रिंकल्स याने की जूरियों को हटाने के लिए रोजाना अपने चेहरे पर केले के चिलके के अंद्रूणी हिस्से को 5-10 मिनिट हलके हातों से रखड़े और 15 मिनिट इसे अपने चेहरे पर ही लगा रहने दे। दीरे-दीरे चेहरे की तवचा में कसाव आता जाएगा और स्किन की एजिंग प्रोसेस भी स्लो होने लगेगी। केले के चिलके सोराइसिस जैसी गंभीर तवचा रोगों को ठीक करने के लिए भी बहत कारगर होते हैं। सोराइसिस में तवचा सूख कर पपड़ी की तरह निकलती रहती है। केले के चिलकों का पेस्ट बना कर इसे नारियल के तेल के साथ मिक्स कर लें और सोराइसिस वाली तवचा पर रोजाना लगा कर रखे। इससे तवचा में मौश्चर बढ़ने लगेगा और पपड़ी बनने की समस्याद धिरे-धिरे खत्म हो जाएगी। कई बार तवचा पर चोट या खरोच की निशान हमेशा के लिए रह जाते हैं। चोट या घाव जब ठीक हो रहा हो उस दोरान अगर केले के चिलको को निशान वाली जगा पर रोजाना रगड़ा जाए तो तवचा पर चोट का निशान नहीं रहता। और घाव पूरी तरह ठीक हो जाने पर तवचा पहले जैसी ही हो जाती है। तवचा पर अगर बार-बार मस्से निकलते हो तो रोजाना उस मस्से वाली जगा पर केले की चिलके का एक तुकड़ा टेप या बैंडेट से चिपका कर रखे। धिरे-धिरे मस्से का आकार कम होने लगेगा। दातों का पीला पन दातों की सफाई ठीक तरह से नहीं करने पर धिरे-धिरे दातों में पीला पन जबने लगता है जो की आगे चलके दातों में सड़न का कारण बन सकता है। रोजाना सुबह केले के छिलकों को दातों पर रगणने से, दातों में आया पीला पन तेजी से कम होने लगता है और दाद पूरी तरह सफेद और चमकदार दिखाई दिने लगते हैं. मच्छर के काटने पर मच्छर के काटने पर तवचा में तेज खुजली होना शुरू हो जाती है, जिसकी वज़र से तवचा पर बड़े बड़े चक्ते भी बन जाते हैं. मच्छर के काटने के बाद अगर उस जगा पर केले के चिलकों को रगल दिया जाए, तो खुजली में तुरन ताराम मिलता है. केले के चिलके हमारे साथ साथ दूसरे पेड़ पोधों के लिए भी काफी फायदे मन होते हैं. गार्डन या घर के पोधों में डाले जाने वाले पानी में केले के चिलके को रात भर के लिए भीगो कर रखें. उसके बाद केले के चिलके के इस पानी को अपने घर के पेड़ पोधों में डालें. इसे पेडों की ग्रोध भी अच्छी होती है और पोध है मुर्जाते भी नहीं केले के चिलकों के बाद अब बात करते हैं केले खाने से जुड़े कुछ अद्बूत फायदों के बारे में केला हमारे दिल की सेहत के लिए अच्छा माना जाता है क्योंकि केले में potassium और fiber अधिक और sodium कम मात्रा में मौजूद होता है जिससे blood pressure maintain रहता है केले में मौजूद nutrient हमारी arteries में जमने वाले बुरे cholesterol को कम करने में काफी मदद करते हैं जिससे हमारा cardiovascular system strong होता है और हम heart attack जिसी गंभिर बिमारियों से हमेशा के लिए दूर रहते हैं केला एक मात्र ऐसा फल है जो दस्त याने की lose motion और cups दोनों में ही उपयोगी होता है पेट खराब या food poisoning उल्टी दस्त आदी जैसी problem होने पर केले खाने से शरीर में energy बनी रहती है पेट दर्द में आराम मिलता है और bowel moment smooth हो जाता है शरीर में iron और खून की कमी होने पर केले का सेवन करना बहत फायदे मन होता है खासकर महिलाओं में एक उम्र के बाद एनेमिया और वीकने जिसी समस्या शुरू हो जाती है जिससे शरीर कमजोर पढ़ने लगता है रोजाना केले के सेवन करने से कुन की कमी भी दूर होती है और चक्कर, ठकान अना और सरदर जिसी प्रॉबलम पूरी तरह ठीक हो जाती है केले के अंदर bromeline नामक एंजाइम होता है जो कि हमारी बाडी के sexual hormones को पूस्ट करता है जो लोग गुप्त रोग या किसी तरह की sexual कमजोरी से जूज रहे हैं उन्हें अपने regular diet में केले को जरूर शामिल करना चाहिए तो दोस्तों ये थे केले और केलो के चिर्कों से जुड़े कुछ अधभूत फायदे अगर आपको इसी तरह किसी और फल supplement ये diet से जुड़ी जानकारी चाहिए तो हमें comment के जरीए जरूर बताए अगर आपको आज कई वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक को शेर करना ना भूलें